कैलिक्स कोरोला डिस्टिंक्ट नहीं है, अलग अलग नहीं है, वो कॉमन पेरियांथ बनाते हैं, तो पीएजी। कॉलेज से याद रखना कॉल्चिकम, कॉलेज से कॉल्चिकम याद रख लेना, कॉलेज, ठीक है। इनकी एकदम ग्लोइंग स्किन है my dear students, college जाती है ग्लोइंग स्किन, तो ग्लोइंग स्किन से ध्यान रखना ग्लोरियोसा। तो उसके हस्बैंड को बड़ा गुस्सा आया, वो बड़ा डिस्टर्ब हो गया, बोला क्या यार मेरे एक ही सब्जी तो थी और थोड़ा फूडी टाइप का था, तो उसे गुस्सा आ गया, तो इसने जाके सिगरेट स्मोक कर ली, यानी टोबैको, अश्विन ने टोबैको पी ली। Hello my dear students, this is doctor Akanksha Agarwal, आपकी गुरुमा, और आइए इस चार नंबर पक्के में आज हम fabaceae, solanaceae और liliaceae फैमिली के एग्जाम्पल्स और फ्लोरल फॉर्मूलाज अपनी टिप्स पर कर लेते हैं, जहां से बहुत सारे क्वेश्चंस कॉमनली बनते हैं। चलिए आइए, तो सबसे पहले स्टूडेंट्स हम इसको ट्रिक से लर्न करेंगे। कैसे? सबसे पहले मेरे पास तीन फैमिलीज हैं, तीन, तो first, then second and then last, मैंने ऐसे लिख दिया फर्स्ट सेकंड एंड लास्ट, यानी आखिरी वाली। तो एफ से फर्स्ट, तो एफ से हो गई fabaceae, then एस से सेकंड यानी एस से हो गई solanaceae, ये सेकंड नंबर पे हम याद करेंगे, और एल से लास्ट यानी लास्ट में हो गई liliaceae. liliaceae जो है, liliaceae ये मोनोकॉट फैमिली है, बाकी सारे डायकॉट। अब हम कैसे ध्यान रखेंगे, देखिए सबसे पहले हम ये याद रखेंगे कि ये फर्स्ट आ रहे हैं, फर्स्ट मतलब इनके बहुत अच्छे परसेंटेज है, पर ये सेकंड आ रहे हैं, इन्हें और नंबर लाने की गुंजाइश है, they can bring more numbers, they can add numbers, और ये तो बहुत ऐड कर सकते हैं, इनका बुरा परफॉर्मेंस है, तो मैंने बी आर लिख दिया। तो परसेंटेज यानी zygomorphic symmetry plus actinomorphic symmetry और नंबर लाने प्लस एक्टिनोमॉर्फिक सिमेट्री और बी आर बुरा परफॉर्मेंस यानी ब्रैक्टिएट फ्लावर्स होंगे। अब ये डायकॉट है तो के, अच्छा एक चीज इंपॉर्टेंट कि ये सब में बायसेक्सुअल फूल है, यानी फ्लावर के अंदर स्टेमन भी है और कार्पल भी है, सब में बायसेक्सुअल। नाउ ये दोनों डायकॉट हैं, outer to inner calyx, corolla, androecium and gynoecium. इसमें भी कैलिक्स, कोरोला, एंड्रोइशियम, गाइनोइशियम, पर ये मोनोकॉट फैमिली है, मोनोकॉट, और मोनोकॉट में भी लिली फैमिली के अंदर हम जानते हैं कैलिक्स कोरोला डिस्टिंक्ट नहीं है, अलग अलग नहीं है, वो कॉमन पेरियांथ बनाते हैं, तो पीएजी। अब इसमें एपीफाइलस कंडीशन मिलती है, यानी स्टेमन पेरियांथ से कनेक्टेड है, अटैच्ड है, और इसमें एपीपेटलस यानी पेरिया पेटल से कनेक्टेड होता है एंड्रोइशियम यानी स्टेमन। अब सब में सुपीरियर ओवरी है, सब में, तो मैंने सब में नीचे लाइन खींच दी। अब देखो कितना मजेदार है, इसमें one carpel, two carpel and three carpel, one two three, ठीक है। अब ये बहुत बुरा परफॉर्म करते हैं। ये तीन दोस्त हैं, इन्हें तीन पागल के नाम से जाना जाता है। क्या बोलते हैं इनको? तीन पागल। तीन पागल मतलब तीन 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 तीन। देखो तीन पागल, थ्री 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 थ्री, कितना आसान है इसको याद करना। चलो अब ये जो है ये डॉक्टर के पास गए और इन्होंने बोला, काउंसलर के पास, डॉक्टर के पास कि हमको भी फर्स्ट आना है, हम सेकंड आते हैं, हमको और नंबर लाने हैं। तो डॉक्टर ने बोला तुमको पीनी है 555 घुट्टी, 555 घुट्टी, 555 घुट्टी, मतलब 555, 555। कितना इजी है पहचानना देखो। और ये जो दो दोस्त हैं जो फर्स्ट आते हैं, ये 5 प्लस 5 10 स्टार हैं। 5 प्लस 5 10 स्टार मतलब 5, इस 5 को देखो मैं कैसे लिखूंगी, ऐसे ऐसे क्यों लिख रही हूं, 1 पोस्टीरियर पेटल होती है, 2 लेटरल होती है और 2 एंटीरियर होती है। हम पोस्टीरियर से बाहर से अंदर जा रहे हैं। और 5 प्लस 5 10, 10 को मैं ऐसे लिखूंगी 9 प्लस 1। चलो अब ब्रैकेट्स लगाना सीखते हैं। तो 5 प्लस 5 10 स्टार हो गया, 555 घुट्टी हो गया और 3 पागल हो गया। अब आ जाओ ब्रैकेट्स लगाते हैं। ब्रैकेट कैसे लगाएंगे? ये दोनों दोस्त 5 स्टार 5 स्टार दोस्त जब मिलते हैं तो हमेशा पूछते हैं कैसी है, कैसी है, क्या पूछते हैं, कैसी है, कैसी है। तो के में ब्रैकेट लगेगा, सी में ब्रैकेट लगेगा और ए में ब्रैकेट लगेगा। हम जानते भी हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पे 2 एंटीरियर वाली फ्यूज्ड पेटल्स होती हैं और यहाँ पे डाई अडल्फस कंडीशन है, यानी 9 स्टेमन की फिलामेंट फ्यूज्ड होते हैं, एक सेपरेट होता है। नाउ इन्हें डॉक्टर ने बोला 555 घुट्टी और करेले का ग्लास भी पियो रोज। करेले का ग्लास यानी ब्रैकेट लगेगा करेले का ग्लास में, यानी सेपल्स फ्यूज्ड हैं, पेटल्स फ्यूज्ड हैं और कार्पल 2 है वो भी फ्यूज्ड है, यानी gamosepalous, gamopetalous and syncarpous condition. और इनको बोला तुम सबसे पहले अपनी पीजी छोड़ो भाई, तुम पीजी में बर्बाद हो जाओगे, तुम अपने दोस्त सारे अलग अलग हो जाओ, पीजी छोड़ो, यानी पी और जी में ब्रैकेट लगेगा। तो 3 और 3 के घेरे में दो वर्ल्ड्स में पेरियांथ टेपल्स हैं, फ्यूज्ड है आपस में, और 3 कार्पल्स हैं और तीनों फ्यूज्ड हैं। तो monocarpellary, bicarpellary, tricarpellary ovary, 1 2 3, और सब में सुपीरियर है। हो गया याद? तो 5 प्लस 5 10 स्टार, 555 घुट्टी एंड 3 पागल। देन केसीए, करेले का ग्लास एंड पीजी छोड़ो। ये हो गए इनके फ्लोरल फॉर्मूला। अब आइए इनको एक ट्रिक से मैं इनके एग्जाम्पल्स याद कराती हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको लिली के एग्जाम्पल याद कराती हूँ। तो LILIACEAE फैमिली के एग्जाम्पल्स हैं, इसमें दो लड़कियां हैं, लिली एंड ट्यूलिप, लिली और ट्यूलिप, ठीक है। ये दोनों कॉलेज जाती हैं। कॉलेज, कॉलेज से याद रखना कॉल्चिकम, कॉलेज से कॉल्चिकम याद रख लेना, कॉलेज, ठीक है। इनकी एकदम ग्लोइंग स्किन है माय डियर स्टूडेंट्स, कॉलेज जाती है ग्लोइंग स्किन, तो ग्लोइंग स्किन से ध्यान रखना ग्लोरियोसा, तो ग्लोरियोसा और ट्यूलिप NCERT में ऑर्नामेंटल सजावट के फूल दिए हैं, प्लस कॉल्चिकम जो है ये तो हम जानते ही हैं, कॉल्चिकम ऑटमनेल माइटोटिक अरेस्टर भी होता है। ग्लोइंग स्किन क्यों है? क्योंकि ये एलोवेरा लगाती हैं तो इसमें एलो आता है, एलो, एलो मेडिसिन की तरह यूज होता है एलो। नाउ इनके बाल भी बहुत बढ़िया है, पता है क्यों है इतने बढ़िया बाल? क्योंकि प्याज, जी हाँ, बालों को सॉफ्ट करने के लिए प्याज भी लगाया जाता है, तो इसमें अनियन भी आ जाएगा, अनियन। तो लिली और ट्यूलिप कॉलेज जाती हैं, ग्लोइंग ग्लोइंग स्किन है यानी ग्लोरियस, ग्लोरियोसा, एलोवेरा लगाती हैं, और अनियन गार्लिक भी इसी में आता है, प्याज लहसुन भी इसी में आ जाता है, ठीक है। नाउ इसके बाद ये ऑर्नामेंटल हो गए सारे, ऑर्नामेंटल, ये माइटोटिक अरेस्टर है, ये मेडिसिन है, और अनियन तो खाने के काम आता ही है, फूड है। अब आ जाओ solanaceae के एग्जाम्पल्स याद कराती हूँ। solanaceae बहुत इंपॉर्टेंट है, solanaceae, सोलने, रुको, solanaceae, यस, solanaceae को हम ऐसे याद रखेंगे कि solanaceae सोलह, सोलह साल, ठीक है। वाइफ, वाइफ का नाम है बेला, क्या नाम है? बेला, बेला, यानी बेला से हम याद रख लेंगे बेलेडोना, तो बेला से हो गया बेलेडोना, बेलेडोना एक दवाई है। और हस्बैंड का नाम है अश्विन, हस्बैंड अश्विन, अश्विन मतलब अश्वगंधा, अश्वगंधा, ठीक है, ये भी दवाई है। सो, अश्विन हस्बैंड का नाम है, वाइफ का नाम है बेला। तो एक दिन बेला ने बैंगन, आलू बैंगन की सब्जी बनाई, आलू बैंगन की, यानी आलू उसमें बैंगन डाला और उसमें टमाटर, टमाटर तो डालेंगे ही भाई, तो आलू बैंगन और टमाटर की सब्जी बनाई। तो ये सारे फूड हैं, फूड। लेकिन जब उसने मिर्ची डाली स्पाइस, तो मिर्ची थोड़ी तेज हो गई, तो चिली तेज हो गई, चिली। तो उसके हस्बैंड को बड़ा गुस्सा आया, वो बड़ा डिस्टर्ब हो गया, बोला क्या यार मेरे एक ही सब्जी तो थी और थोड़ा फूडी टाइप का था, तो उसे गुस्सा आ गया, तो इसने जाके सिगरेट स्मोक कर ली, यानी टोबैको, अश्विन ने टोबैको पी ली। तो बेला ने बोला ऐसा नहीं चलेगा भाई, मिर्ची तेज हो गई, आप मुझे गुस्सा कर लो समझ में आता है, पर आप, आप सिगरेट पी रहे हो, आप टोबैको ले रहे हो भाई, इससे तो आपकी हेल्थ खराब होगी। तो बेला ने बहुत बार वार्निंग दी, नहीं माना, तो बेला ने बेलन लेके पिटाई कर दी, पीटा यानी पेट्यूनिया, पिटाई कर दी, पिटाई मतलब पेट्यूनिया। तो पेट्यूनिया इसमें ऑर्नामेंटल है, टोबैको फ्यूमिगेटरी है, ये फूड है, ये चिली यानी स्पाइस है, और ये दोनों मेडिसिन हो गई, ठीक है। इसके अलावा my dear students अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट फर्स्ट वाली fabaceae फैमिली में। तो fabaceae फैमिली में आप जानते हैं इसमें सारी पल्सेस दाल आ जाएगी, जैसे अरहर, ग्राम, मूंग, चना, सोयाबीन, ये सब दा-, दालें हो गई। इसके बाद इसमें एडिबल ऑयल्स आ जाएंगे। ऑयल आप जानते हो जैसे कि मूंगफली का तेल जो है, सोयाबीन का तेल, मूंगफली का तेल, ग्राउंडनट ऑयल, वो सब इसमें आ जाएगा। इसके बाद इसमें डाई आ जाती है, इंडिगो फेरा, नीली नीली दालें, ऐसा याद रख लो, इंडिगो फेरा। फिर इसमें फॉडर, सेसबेनिया आ जाएगा, फॉडर चारा आ जाएगा, ठीक है। फिर इसमें ल्यूपिन और स्वीट पी यानी ऑर्नामेंटल प्लांट्स आ जाएंगे। फिर इसमें दवाइयों के नाम पर मुलेठी आ जाती है, मुलेठी, मुलेठी दवाई आ जाती है। यहाँ पे ल्यूपिन और स्वीट पी आ जाएगी, स्वीट पी और ल्यूपिन आ जाएगा। और फॉडर में सेसबेनिया और ट्राइफोलियम आ जाएगा। Done. So my dear students, इससे पूरा का पूरे 4 मार्क्स आपके पक्के हो जाएंगे। फ्लोरल फॉर्मूला और एग्जाम्पल्स और मजेदार मजेदार मैंने आपको ट्रिक्स बता दी हैं। आई होप ये सेशन आपको हेल्प करेगा। Thank you and God bless you all.